हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में हम C B S E class twelfth physics sample paper का सेक्शन बी और सेक्शन सी सोल्व करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। किस टाइप के क्वेश्चन हैं, आपको किन किन चीज़ों का ध्यान में रखना है प्रिपरेशन करते टाइम। ठीक है, सेक्शन ए हम लोगों ने पहले डिस्कस कर लिया है, जिसका वीडियो आपको वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा तो आप वहां जाके देख सकते हैं। सेक्शन बी और सेक्शन सी का सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलेगा। चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। पहले एक नज़र मार लेते हैं फिर से किस तरीके से आपके इंस्ट्रक्शंस थे। तो आपका जो एग्जाम है वो पैंतीस मार्क्स का होने वाला है, आपको नब्बे मिनट मिलने वाले हैं, जिसके अंदर तीन सेक्शन है, A B and C. Section A के अंदर पच्चीस क्वेश्चन है, जिसमें से आपको बीस क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। सेक्शन बी के अंदर चौबीस क्वेश्चन हैं, जिसमें से आपको बीस क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। सेक्शन सी के अंदर सिक्स क्वेश्चन है, जिसमें से आपको कोई भी फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और सारे मार्क्स जो है, सॉरी सारे क्वेश्चन जो है इक्वल मार्क्स कैरी करते हैं और कोई भी नेगेटिव मार्क्स नहीं है, इसका मतलब तुक्का मार सकते हैं। ठीक है, तो सेक्शन बी के पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। ठीक है, सेक्शन बी के अंदर आपको चौबीस क्वेश्चन मिल रहे हैं, बीस क्वेश्चन ही करने हैं। बाई चांस अगर आप बीस से ज़्यादा क्वेश्चन करते हो तो आपके फर्स्ट ट्वेंटी जो है वो कंसिडर किए जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहला question, question number twenty six क्या बोल रहा है? A cylinder of radius r and length L is placed in uniform electric field parallel to axis of cylinder. The total flux for the surface of the cylinder is given by। जैसा कि क्वेश्चन में बोला गया है, यहाँ पे मैंने डायग्राम बना दिया है। एक सिलेंडर है जिसकी लेंथ एल है और जिसकी एक्सिस को मैंने एक्स एक्सिस पे रख दिया है। अब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो एक्स एक्सिस की तरफ है, यानी कि हॉरिजॉन्टल में, ठीक है है। अब आपसे पूछ रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड, अब देखो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स पूछ रहा है। यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ना, ये हर जगह होगा ऐसे, यानी कि इस तरीके से होगा। अब इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है बेटा जी? इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है number of electric field line, इतनी number of electric field lines cross करती है। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या होता है कि जो भी क्लोज सरफेस होती है, जो भी क्लोज सरफेस होती है, अगर वो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखी हुई है, अगर आप इनमें ध्यान से देखो तो जितनी number of field lines enter करती है, जितनी number of field lines enter करती है, उतनी ही नंबर ऑफ फील्ड लाइंस वहाँ से बाहर भी निकल जाती है, वहाँ से एग्जिट भी कर जाती है। तो इस केस में हमारा जो फ्लक्स आउट है वो फ्लक्स इन के बराबर आ जाता है, और जो नेट फ्लक्स होता है flux out minus flux in, वो जीरो आ जाता है। तो इस क्वेश्चन में भी जो नेट फ्लक्स होगा इस सरफेस से वो जीरो होगा, वो जीरो होगा। इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो, अगले क्वेश्चन के अंदर आपको दो लार्ज मेटल की सीट दे रखी है जिनकी चार्ज डेंसिटी छब्बीस पॉइंट चार इंटू टेन पावर माइनस ट्वेल्व दे रखी है और जिन पे दोनों ही सीटों पे ऑपोजिट नेचर का चार्ज है, यानी कि एक पे प्लस क्यू चार्ज है तो दूसरे पे माइनस क्यू चार्ज है। एक की चार्ज डेंसिटी प्लस सिग्मा होगी, दूसरे की माइनस सिग्मा होगी, ठीक है। तो इनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा वो आपसे पूछा जा रहा है। देखो एक सीट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड अपने को पता होना चाहिए sigma over two epsilon naught होता है। अब यहाँ पे जैसे कि डायग्राम मैंने बना दिया, एक पे नेगेटिव चार्ज, एक पे पॉजिटिव चार्ज, इसकी चार्ज डेंसिटी प्लस का और इसकी चार्ज डेंसिटी नेगेटिव है। अब यहाँ पे प्लस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड अवे होता है, ठीक है ना, और नेगेटिव से टुवर्ड्स होता है। तो यहाँ पे प्लस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या आ जाएगी, ये वाली, ठीक है, और नेगेटिव की वजह से उससे खुद की तरफ, यानी कि इस इस सेम डायरेक्शन में आ जाएगी इलेक्ट्रिक फील्ड। तो यहाँ पे अगर हम नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, एड होगा, ठीक है। तो यहाँ पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड अगर आप ध्यान से देखो, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड एड हो रहा है, ठीक है, प्लस वाले की सीट की वजह से, माइनस वाली सीट की वजह से। अब दोनों ही की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका मैग्नीट्यूड सिग्मा ओवर एप्सिलॉन not और sigma over two epsilon naught, sigma over two epsilon naught, sigma over two epsilon naught. जब दोनों को एड करेंगे तो क्या बनेगा, सिग्मा ओवर एप्सिलॉन not. अब सिग्मा की वैल्यू डाल दो और एप्सिलॉन not की वैल्यू अपने को याद होती है eight point eight five into ten power minus twelve. ये करेंगे तो हमारे पास ई की वैल्यू आ जाएगी थ्री न्यूटन पर कुलम, ठीक है। Next question, question number twenty eight, सारे क्वेश्चन इजी इजी से ही है, ठीक है। क्या बोल रहा है कि consider an uncharged conducting sphere, uncharged conducting sphere यानी कि न्यूट्रल स्फीयर। तो आप लीजिए, अब इसके पास हम लोगों ने एक पॉजिटिव पॉइंट चार्ज को रख दिया, तो अब पूछ रहा है कि नेट चार्ज जो है उस कंडक्टिंग स्फीयर पे क्या होगा। देखो यहाँ पे बोला है कि अनचार्ज, देखो अनचार्ज का मतलब ये नहीं होता है कि उसके अंदर कोई चार्ज नहीं है, उसके अंदर चार्ज है, उसके अंदर चार्ज है, बट जितने पॉजिटिव चार्ज है उतने ही नेगेटिव चार्ज है। अगर आप इसके पास एक प्लस क्यू चार्ज को लाके रखोगे तो होगा क्या कि इसके अंदर जितना पॉजिटिव था वो सारा का सारा इधर आके इस तरीके से इकट्ठा हो जाएगा और प्लस जो है यहाँ पे चला जाएगा। बट ऐसा होने से जो स्फीयर है उसके ऊपर टोटल चार्ज पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। क्यों? क्योंकि पूरे स्फीयर का अभी भी चार्ज उतना ही है। स्फीयर से ना तो कोई इलेक्ट्रॉन बाहर गया है ना ही उसके अंदर कोई इलेक्ट्रॉन आया है, उस पर चार्ज अभी भी उतना ही रहेगा, उस पर चार्ज अभी भी उतना ही रहेगा, यानी कि नेट चार्ज स्फीयर पे अभी भी जीरो ही रहेगा, है ना, नेट चार्ज अभी भी जीरो ही रहेगा। काफी इजी क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ये थोड़ा सा अच्छा है, है ना। तीन चार्ज आपको दे रखे हैं, एक की वैल्यू टू क्यू, दूसरे की वैल्यू माइनस क्यू, तीसरे की वैल्यू भी माइनस क्यू। ये तीनों के तीनों जो है किसी ट्रायंगल के वर्टिसेस पे लाई करते हैं, ठीक है। अब आपको सेंट्रोइड पे ई की वैल्यू और वी की वैल्यू को कंपेयर करके बताना है। तो मैंने देखो यहाँ पे ट्रायंगल बना दिया, ट्रायंगल बनाया, ऊपर रख दिया मैंने टू क्यू, इधर रख दिया मैंने माइनस क्यू, इधर रख दिया मैंने माइनस क्यू, और चार्ज को नंबर भी दे दिया वन टू थ्री। अब ये रहा इसका सेंट्रोइड। सेंट्रोइड पे इलेक्ट्रिक फील्ड टू क्यू वाले की वजह से नीचे की तरफ होगा, पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड उससे दूर होता है और नेगेटिव चार्ज से उसकी तरफ होता है। तो इसकी थर्ड चार्ज की वजह से ई थ्री इधर होगा, सेकंड चार्ज की वजह से ई टू इधर होगा। अब जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो अपने को आता है, सुपरपोजिशन थ्योरम लगानी होती है, वेक्टर को सोल्व करना होता है, ठीक है ना, वेक्टर एडिशन करना होता है। साफ साफ देख के पता पड़ रहा है भाई साहब जीरो तो नहीं आने वाला है, जीरो तो नहीं आने वाला है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, नॉन जीरो होगा। बट अगर मैं ELECRIC_POTENTIAL की बात करूं, ठीक है, अब सेंट्रोइड है तो सबकी डिस्टेंस क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी। तो आप ELECRIC_POTENTIAL देखोगे तो ELECRIC_POTENTIAL में कोई वेक्टर सम नहीं करना होता है, वो स्केलर क्वांटिटी होती है, डायरेक्ट आपको एल्जेब्रिक सम ही करना होता है, ठीक है। तो V one V two V three इनकी वजह से फॉर्मूला लगाएंगे, पॉइंट चार्ज वाला फॉर्मूला लग जाएगा। पॉइंट चार्ज की वजह से ELECRIC_POTENTIAL का फॉर्मूला होता है के क्यू बाई are, इसकी वजह से K two Q by R, इसकी वजह से K minus Q by R and इसकी वजह से भी K minus Q by R. जब आप इनको एड करोगे तो हमें जीरो मिलेगा, यानी कि इसके सेंट्रोइड पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू नॉन जीरो है और ELECRIC_POTENTIAL की वैल्यू जीरो है। ऑप्शन नंबर थर्ड अगर आप ध्यान से देखो इस बात को बोल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number thirty. Question number thirty क्या कह रहा है, ये आपका कैपेसिटर वाले चैप्टर से क्वेश्चन है। Two parallel plate capacitor X and Y have same area of plate and same separation between plates, यानी कि ए और डी की वैल्यू सेम है। एक्स के अंदर एयर है, वाई के अंदर एक डाइलेक्ट्रिक है जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू टू है, ठीक है। अब इनको अगर हम लोगों ने सीरीज में रख दिया और इस अरेंजमेंट को बारह वोल्ट की बैटरी से जोड़ दिया तो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी एक्स और वाई के अंदर होगी, उनका रेशियो क्या होगा। देखो सीरीज में जोड़ दिया, यहाँ से एक बात आपको समझ में आनी चाहिए कि दोनों के चार्ज जो है वो सेम होंगे, दोनों के जो चार्ज हैं वो सेम होंगे, सीरीज के अंदर चार्ज सेम होते हैं, ठीक है ना। ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी से जोड़ दिया। अब देख लेते हैं कि इनकी जो कैपेसिटेंस है, इन कैपेसिटर की जो कैपेसिटेंस है वो कैसी है। तो एक्स वाले की capacitance A epsilon naught by D, A क्या है मैंने एरिया मान लिया, डी दोनों के बीच की डिस्टेंस मान ली। लेकिन जो वाई वाले का कैपेसिटेंस होगा वो कितना होगा, two A epsilon naught by D. ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आपको पता है कि डाइलेक्ट्रिक डाल रखा है तो उस टाइम पे जो कैपेसिटेंस होता है वो K A epsilon naught by D होता है, और यहाँ पे के होता है डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट अपने को क्वेश्चन में दे रखा है टू, तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट टू देने की वजह से ऐसा आ जाएगा। अब दोनों इक्वेशन को अगर आप देखो तो साफ साफ पता पड़ रहा है कि जो सी वाई है यानी कि कैपेसिटेंस ऑफ वाई है वो डबल है कैपेसिटेंस ऑफ एक्स के, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एनर्जी का फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है, एनर्जी का फॉर्मूला लगाते हैं। एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, Q square by two C, Q square by two C, ठीक है। एनर्जी का फॉर्मूला होता है Q square by two C. अब Q की वैल्यू दोनों में सेम है, C की वैल्यू आपके पास है, तो दोनों के लिए मैंने एनर्जी का फॉर्मूला रख दिया ये ये। अब इनका क्या लेना है, रेशियो लेना है। तो देखो रेशियो ले लिया तो Q square by two C X, Q square by two C Y. इसको सोल्व किया तो Q square से Q square cut गया, टू से टू कट गया, सी वाई ऊपर चला जाएगा तो C Y by C X आएगा। अब यहाँ से मैंने पहले निकाल के रखा हुआ था कि जो सी वाई है वो टू सी एक्स के बराबर है, तो उसको टू सी एक्स रख दिया। इसे सोल्व किया तो सी एक्स से सी एक्स भी कट गया, आंसर आया टू रेशियो वन, आंसर आया two ratio one, option number three, ठीक है।
काफी इजी क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या बोल रहा है कि which among the following is not a cause of power loss in transformer. ये आपका चैप्टर नंबर सेवन का क्वेश्चन है ए सी से। अगर आप इसके अंदर लास्ट ऑप्शन देखो ना जाके, क्या बोल रहा है कि primary coil is made up of very thick copper wire. अगर बेटा जी प्राइमरी कोयल थिक वायर यानी कि मोटी वायर, उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज्यादा है, अगर वो थिक वायर से बनी होगी तो उसका रेजिस्टेंस कम होगा, उसका रेजिस्टेंस कम होगा तो हीट लॉस कम होगा, हीट लॉस कम होगा तो यानी कि पावर लॉस उससे कम होगा, ठीक है ना, पावर लॉस कम होगा। तो थिक कॉपर वायर ये जो है इसका कोज नहीं है, ठीक है ना, ये इसका कोज नहीं है। तो यही पूछा है कि कौन नहीं है, बाकी सारे इसके कोज है ट्रांसफार्मर के अंदर, ठीक है ना, ट्रांसफार्मर के अंदर बाकी सारे इसके कोज हैं। तीन एडी करंट प्रोड्यूस होता है, फ्लक्स लीकेज होता है, बाकी आपका साउंड जो प्रोड्यूस होता है वो भी लॉस करता है। बट ये जो थिक वायर है ये रेजिस्टेंस को कम करेगी, अगर वायर थिक होगा तो वायर थिक होने की वजह से, रेजिस्टेंस कम होने की वजह से हीट लॉस जो है वो कम होगा, बढ़ेगा नहीं। तो हमने पूछा था कि not a cause, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ। बोल रहा है कि an alternating voltage source of variable angular frequency omega, ठीक है, ये डब्ल्यू नहीं omega, and fixed amplitude V is connected in series with a capacitance of and electric bulb of resistance R, ठीक है ना, इंडक्टेंस जीरो लेना है आपको, मतलब प्योर आपका आर सी सर्किट है, ठीक है। तो अगर W को इंक्रीज करेंगे, ओमेगा को अगर इंक्रीज करेंगे तो इस बल्ब की जो ग्लो है उस पर क्या फर्क पड़ेगा। देखो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है पावर के, तो आपको पावर देखनी है, पावर इंक्रीज होगी कि डिक्रीज होगी। तो उसके लिए सर्किट डायग्राम बना दिया, यहाँ पे मैंने आपको C जोड़ दिया, ठीक है, यहाँ पे रेजिस्टेंस जोड़ दिया। अब C है, C के लिए आपको एक्सी डिफाइन करना पड़ेगा। एक्सी कितना होता है वन बाई ओमेगा सी, और यहाँ पे V की value V naught sine omega t रख दी, ठीक है। अब इस सर्किट के अंदर अगर आपको करंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना, करंट की वैल्यू क्यों निकालनी है, क्योंकि अपने को पावर पावर का फॉर्मूला निकालना पड़ेगा। पावर के फॉर्मूले में आई स्क्वायर are आता है, ठीक है, तो आई चाहिए मेरे को, तो आई क्या हो जाएगा we by Z, आई क्या हो जाएगा we by Z, और जेड क्या हो जाएगा under root R square plus X C square. Actual में होता है एक्सएल माइनस एक्ससी का स्क्वायर, एल तो है नहीं, एक्सएल तो है नहीं, ठीक है, तो उस केस में आपका under root R square plus X C का स्क्वायर। अब यहाँ पे एक्ससी होता है one by omega C, X C होता है वन बाई ओमेगा सी। अब चीज को ध्यान से समझना, अगर ओमेगा बढ़ेगा, अगर ओमेगा बढ़ेगा तो एक्ससी की वैल्यू डिक्रीज होगी, क्यों, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। और अगर एक्ससी यहां से डिक्रीज होगा तो आई क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो यहां से बोल सकते हैं कि ओमेगा बढ़ेगा तो आई भी बढ़ेगा, ठीक है। अब देखो ये पावर से कैसे रिलेट होता है, पावर का फॉर्मूला बल्ब के अंदर हो जाएगा P equals to I square R, P equals to I square R. अगर ओमेगा बढ़ा, ओमेगा बढ़ा तो आई भी बढ़ा, आई बढ़ा तो पी भी बढ़ेगा, पी बढ़ेगा मतलब वो बल्ब जो है ज्यादा ब्राइटनेस के साथ ग्लो करेगा, ज्यादा ब्राइटनेस के साथ ग्लो करेगा। तो यहाँ पे आप सेकंड ऑप्शन देखिए, the bulb glows brighter, the bulb glows brighter, ठीक है। ये जो कॉन्सेप्ट है ब्राइटनेस वाला, ये करंट इलेक्ट्रिसिटी में सीखते हैं हम लोग, इन्होंने ए सी वाले चैप्टर के साथ मिक्स कर दिया, ठीक है। बट घबराने की कोई जरूरत नहीं है, आप इस तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। Next question, question number thirty three, ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना, ये अच्छा क्वेश्चन है, काफी कुछ समझना भी पड़ता है इस क्वेश्चन के अंदर। इसको करने के लिए डायरेक्ट ऑप्शन को टिक नहीं मार सकते जैसा कि सभी लोग करते हैं, है ना। A solid spherical conductor has charge plus Q and radius R. It is surrounded by a solid spherical shell with charge minus Q, inner radius two R and outer radius three R. Which of the following statement is true? ठीक है ना, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? तो आपसे ELECRIC POTENTIAL और इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू पूछ रहा है ऑप्शन के अंदर, कहाँ मैक्सिमम है, कहाँ मैक्सिमम है। तो उसके लिए आपको पहले इसको समझना पड़ेगा कि चार्ज किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगा। देखो कंडक्टर के ऊपर जो चार्ज है उसकी सरफेस पे रहता है, तो अंदर वाले की सरफेस तो सिर्फ और सिर्फ ऊपर वाली है, ठीक है ना, तो उसके चार्ज तो यहाँ आ जाएगा सारा का सारा प्लस क्यू। लेकिन ये वाली जो स्फेरिकल सेल है इसके अंदर चार्ज कहाँ होगा, अंदर होगा, बाहर होगा, कि कहाँ होगा चार्ज, अंदर होगा, बाहर होगा, कहाँ होगा चार्ज, ठीक है। तो इसके अंदर जो प्लस क्यू चार्ज है ये नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ खींच लेगा, तो सारा का सारा माइनस क्यू चार्ज इधर आ जाएगा, इसकी बाहर वाली सरफेस पे जीरो चार्ज होगा, इसकी बाहर वाली सरफेस पे जीरो चार्ज होगा। इसको आप एक तरीके से और कर सकते हो, ठीक है ना। कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है, तो कंडक्टर के अंदर अगर आप गॉसियन सरफेस बनाओगे, ठीक है, तो वहां पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड को जीरो करने के लिए अंदर टोटल चार्ज जो है वो जीरो आना चाहिए। ये इसी केस में पॉसिबल है। तो कुल मिला के जो चार्ज है प्लस माइनस क्यू चार्ज था बाहर वाली स्फेरिकल सेल पे, वो उसकी इनर रेडियस पे रहेगा और आउटर रेडियस पे चार्ज होगा जीरो, ठीक है, आउटर रेडियस पे चार्ज होगा जीरो। अब जरा ध्यान से देखो, अब जरा ध्यान से देखना, अब ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके का हो गया ना, एक स्फेरिकल सेल जिसपे चार्ज क्यू, जिसकी रेडियस are ना, और एक स्फेरिकल सेल और है जिसपे चार्ज माइनस क्यू है, जिसकी रेडियस टू are है, और बाहर एक स्फेरिकल सेल है जिसपे चार्ज जीरो है, ठीक है ना, ये नेग्लिजिबल थिकनेस की है, जिसपे चार्ज जीरो है, जिसकी रेडियस कितनी है थ्री are. कुछ ऐसा क्वेश्चन बन गया। इन्होंने जो पॉइंट के नाम दिए ए बी सी डी, वो भी दे देता हूँ। अब ध्यान से देखो, ए पे आप पोटेंशियल निकालोगे तो ए पे पोटेंशियल क्या आएगा, ए पे पोटेंशियल क्या आएगा, जैसा कि सेल के सरफेस पे जितना पोटेंशियल होता है उतना ही सेंटर पे होता है, ठीक है, उतना ही सेंटर पे होता है। तो एक तो सबसे छोटा जो आर रेडियस का है उसकी वजह से आएगा कितना, के क्यू बाई are, एक इसकी वजह से माइनस का K Q by two R. जब सोल्व करोगे तो यहाँ पे ए पे पोटेंशियल कितना आ जाएगा, K Q by two R. Electric field देखो, ए पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, क्यों जीरो, क्योंकि वहां पे कोई चार्ज नहीं है, सारा का सारा चार्ज ए से बाहर है। वहां पे गॉसियन सरफेस बनाओगे निकालोगे तो जीरो आने वाला है, ठीक है।
अब बी पे देखो, बी पे पोटेंशियल इसकी वजह से के क्यू बाई are और इसके अंदर है ये, तो माइनस का K Q by two R, minus का K Q by two R, solve करोगे तो आया K Q by R. Electric field, electric field यहाँ पे गॉसियन सरफेस बनाओगे तो सिर्फ ये वाला चार्ज कंसीडर होगा अंदर वाला, तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे आएगा K Q by R square, K Q by R square B पे, बी पे इलेक्ट्रिक फील्ड ये आ गया, पोटेंशियल ये आ गया। सी पे देखो, सी पे जो अब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है वो किस कैसे निकालोगे, सी पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, अब देखो उसी वाला पॉइंट है इस स्फीयर के तो सरफेस पे, तो इसके सरफेस वाला फॉर्मूला लग जाएगा माइनस का K Q by two R, ये देखो ये लग गया। इसके लिए ये ये बाहर आ गया, बाहर आ गया तो स्मॉल are की वैल्यू क्या हो गई टू are, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है K Q by small R, small R की वैल्यू टू are, तो डालोगे तो ऐसा आएगा K Q by two R. ध्यान से देखो जीरो आ गया, ध्यान से देखोगे तो जीरो आ गया सी पे। अब इलेक्ट्रिक फील्ड देखो सी पे, फिर से गॉसियन सरफेस बनाओगे सी पे तो टोटल अंदर चार्ज कितना आएगा, plus Q minus Q zero, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो आने वाला है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो आ गया, ठीक है। डी पे देखो, डी पे अब आप पोटेंशियल निकालने जाएंगे तो वो टू are वाले स्फीयर से भी बाहर है और इस स्फीयर से भी बाहर है, और दोनों के सेंटर से डिस्टेंस कितनी है डी वाले पॉइंट पे थ्री are three are है। तो यहाँ पे अगर आप पोटेंशियल निकालोगे तो के क्यू बाई are होता है, तो इसके लिए क्या आएगा K Q by three R, इसके लिए आएगा माइनस का K Q by three R, तो नेट पोटेंशियल आ जाएगा जीरो। इलेक्ट्रिक फील्ड निकालोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो आएगा। कैसे, फिर से गॉसियन सरफेस बनाओगे, अंदर चार्ज देखोगे, अंदर चार्ज कितना जीरो, अंदर चार्ज जीरो तो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा जीरो, ठीक है, अंदर चार्ज जीरो तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो आएगा। अब देखो मैक्सिमम कहाँ पे है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों के दोनों मैक्सिमम कहाँ पे है, कौन सा कॉम्बिनेशन दिख रहा है, ध्यान से देखो बी वाला यहाँ पे आ रहा है, बाकी जगह तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। यहाँ पे हमारा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों मैक्सिमम होने वाला है, ठीक है, दोनों मैक्सिमम होने वाला है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। वैसे देखें तो इस क्वेश्चन को सीधा टिक मार देते हैं, बट ढंग से समझने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, हलवा क्वेश्चन नहीं है, है ना। Next question thirty four, question number thirty four क्या बोल रहा है कि battery is connected to conductor of non uniform cross section area, the quantity और quantities which remains constant is, कौन सी क्वांटिटी कांस्टेंट रहेगी? देखो करंट कांस्टेंट रहेगा। सबसे पहले मैं वो बता देता हूँ क्यों रहेगा। अगर आप इसको बहुत सारे छोटे छोटे पार्ट्स में भी ब्रेक कर दो ना, ये छोटे छोटे रेजिस्टेंस बनाएगा, है ना, छोटे छोटे पार्ट्स छोटे छोटे रेजिस्टेंस बनाएंगे, ऑब्वियसली बात है। अब सारे के सारे क्या होंगे, सीरीज में होंगे, सारे के सारे सीरीज में होंगे, तो सीरीज में करंट सेम होता है, सीरीज में करंट सेम होता है। तो इस लॉजिक को लगा के हम ये तो पता लगा सकते हैं कि करंट जो है through out the cross section क्या रहने वाला है, सेम रहने वाला है, चाहे यूनिफॉर्म हो चाहे नॉन यूनिफॉर्म हो। अब ड्रिफ्ट स्पीड और इलेक्ट्रिक फील्ड पे देख लेते हैं वो चेंज होंगे कि नहीं होंगे। वो चेंज होंगे, क्यों? क्योंकि देखो ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है I over N A E, क्योंकि आई बराबर N A V D होता है, आई बराबर एन ए वी डी होता है, ठीक है।
तो V D का फॉर्मूला हो जाएगा I over N A E, I over N A E. तो ऑब्वियसली बात है कि V D जो है एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो एरिया बढ़ेगा तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी घटेगी, तो V D A पे डिपेंड कर रहा है, कांस्टेंट नहीं रहेगा। इसी तरीके से वेक्टर फॉर्म या फिर डिफरेंशियल फॉर्म होती है किसकी, ओम्स लॉ की, J is equals to sigma A। यहाँ J को लिख सकते हो आई बाई ए, इसको one by rho into E। यहाँ से E देखो कितना है, रो आई बाई ए। अब देखो रो कांस्टेंट, I भी चेंज नहीं हो रहा है इधर, बचा एरिया, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड के एरिया के इलेक्ट्रिक फील्ड भी जो है वो एरिया की इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि एरिया चेंज होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी चेंज होगा। मतलब सिर्फ और सिर्फ एक ही क्वांटिटी है इलेक्ट्रिक करंट जो यहाँ पे कांस्टेंट रहने वाली है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं question number thirty five. Question number thirty five क्या बोल रहा है, three resistor having value R one, R two and R three are connected in series to a battery. Suppose R one carries current of two ampere, R one two ampere का करंट, देखो सीरीज में जोड़ दिया सबसे पहले, आर वन के अंदर टू एम्पियर का करंट है, are to का रेजिस्टेंस थ्री ओम है, ठीक है, और आर थ्री के अंदर पावर है सिक्स वोल्ट। तो आपको बताना है कि आर थ्री की वोल्टेज कितनी है। देखो ये क्वेश्चन बहुत ईजी क्वेश्चन है, जिसने डायग्राम बना लिया ना उसके लिए बहुत ईजी क्वेश्चन है। सीरीज के अंदर है तो इसके अंदर भी करंट कितना रहने वाला है, आई, यानी कि टू, इसके अंदर भी करंट टू आने वाला है। पावर पता है, वी पूछा है, तो पावर का फॉर्मूला लगा सकते हैं वी आई। तो थर्ड वाले के लिए पावर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, P three equals to V three into I three. V three चाहिए तो we three क्या हो जाएगा, P three by I three, ठीक है ना। पी थ्री कितना जाएगा, सिक्स, आई टू ही है, six by two three volt. फटाक से इसका आंसर आ गया, फटाक से आंसर आ गया। ये इजी क्वेश्चन था, ये इजी क्वेश्चन था। Question number thirty six, question number thirty six. वैसे ये ग्राफ जो है इस क्वेश्चन में जो दिया है बच्चे याद रखते हैं, बट अगर ये किसी बच्चे को ग्राफ याद नहीं है फिर भी मैं इस क्वेश्चन को सोल्व करा देता हूँ कि वो कैसे करेगा। एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनाया गया है potential difference, terminal potential difference और सेल के करंट के बीच में, ठीक है। तो आपको इंटरनल रेजिस्टेंस बताना है। सबसे पहले तो ये इक्वेशन सभी को पता होनी चाहिए, सेल के केस में V is equals to E minus I R होती है। तब V terminal voltage होता है, E E M F होता है, I current होता है और R internal resistance होता है। अब डेटा देख लो, जब I की वैल्यू जीरो है, जब I की वैल्यू जीरो है तो V की वैल्यू कितनी है, ध्यान से देखो, जब I की वैल्यू जीरो है तो V की वैल्यू फाइव पॉइंट सिक्स है, ठीक है। उस केस में ये सारे डेटा इसमें डाल दो, E की वैल्यू आ गई। E की वैल्यू क्यों चाहिए, चाहिए, यहाँ देखो, यहाँ पॉइंट देखो, यहाँ पॉइंट जब आपका I की वैल्यू टू हो गई उस टाइम पे V की वैल्यू जीरो हो गई। यहाँ से देखो ग्राफ खुद बता रहा है, I की वैल्यू जब टू हुई V की वैल्यू जीरो हो गई। अब ये वैल्यू इसमें डाल दो और E हम लोगों ने निकाल लिया, V की वैल्यू जीरो, E की वैल्यू फाइव पॉइंट सिक्स निकाल ली थी और यहाँ पे टू लगा दिया, यहाँ से R की वैल्यू आ गई सोल्व करने के बाद टू पॉइंट आठ, टू पॉइंट एट, ठीक है, टू पॉइंट एट वैल्यू आ चुकी है यहाँ पे। तो अगर किसी को ग्राफ, जिसको ग्राफ याद है वो तो सीधा कर देगा, ठीक है ना, जिसको ग्राफ याद है वो तो सीधा कर देगा, उसे पता है कि स्लोप निकालनी है, ठीक है ना, फटाफट करेगा, स्लोप निकाल देगा, दो कोऑर्डिनेट है, स्लोप निकाल के काम कर लेगा, इतना बड़ा नहीं करेगा वो। बट बाई चांस अगर किसी को ग्राफ याद नहीं है, स्लोप वगैरह के बारे में आइडिया नहीं है, फिर भी हो जाएगा, ठीक है, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे बढ़िए, question number thirty seven, metre bridge नहीं, पोटेंशियोमीटर क्या बोल रहा है कि ten metre long wire of uniform cross section and twenty ohm resistance, ठीक है ना, यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन है और उस वायर का खुद का रेजिस्टेंस है twenty ohm, used in a potentiometer, the wire is connected in series with battery of five volt along with external resistance four eighty ohm. If the unknown E M F E is balanced at a six meter length of the wire, then the value of unknown E M F is। देखो E M F application होता है पोटेंशियोमीटर का, E M F निकालने का, E is equals to X L आता है, ठीक है ना। X क्या होता है, पोटेंशियल ग्रेडियंट, वो हमें पता होना चाहिए। वो कभी कभार डायरेक्टली ले देता है, यहाँ पे आपको डायरेक्टली नहीं दिया गया है, आपको निकालना पड़ेगा। उसके लिए आपको प्राइमरी सर्किट का डायग्राम दिया गया है, तो उस डायग्राम को उठा के थोड़ा सा अलग से बना लेते हैं और उस वायर का रेजिस्टेंस मैं दिखा देता हूँ, ट्वेंटी ओम यहाँ पे दिखा दिया। अब इसके अंदर प्राइमरी सर्किट के अंदर प्राइमरी करंट फ्लो होगा, उस प्राइमरी करंट की वैल्यू कितनी होगी, पोटेंशियल जो बैटरी लगी है उसका E M F divided by total resistance, ये कैलकुलेट करेंगे तो five over four eighty plus twenty आएगा, ठीक है। तो five over five hundred ten power minus two ampere आ गया। अब इसके अक्रॉस पोटेंशियल निकालना है, वायर के अक्रॉस। क्यों निकालना है, क्योंकि मेरे को पोटेंशियल ग्रेडियंट निकालना है। पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होता है, पोटेंशियल अक्रॉस यूनिट लेंथ। उसके लिए पूरा पता होना चाहिए, यूनिट लेंथ के लिए लेंथ का डिवाइड मार देंगे तो पूरा क्या है, वी पी क्यू, पूरी वायर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकल जाएगा, I R वाले फॉर्मूले से, ठीक है ना, क्योंकि उस वायर का मेरे को रेजिस्टेंस पता है और उसके अंदर करंट पता है। तो करंट निकाल लिया, आई इंटू उसका रेजिस्टेंस से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, current ten power minus two आया था, रेजिस्टेंस ट्वेंटी ओम दे रखा है, तो वी पी क्यू आ गया टू। अभी यहाँ नहीं, अभी तक पोटेंशियल ग्रेडियंट निकालना है। पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होता है, potential difference per unit length. तो पोटेंशियल डिफरेंस यूनिट लेंथ का चाहिए तो इस लेंथ का डिवाइड मार देते हैं, ठीक है। तो zero point two divided by ten, potential gradient आ गया जीरो पॉइंट जीरो टू, ठीक है। अब E is equals to X L वाला फॉर्मूला लग जाएगा जो आपको याद होता है, E is equals to X L, X की वैल्यू जीरो पॉइंट टू, L की वैल्यू साफ साफ दे रखी है क्वेश्चन के अंदर, balance length six metre, balance length six metre, तो सिक्स डालोगे तो आंसर आ जाएगा zero point one two volt, जो कि आपका ऑप्शन नंबर फोर में दिया गया है, ठीक है। Question number thirty eight, question number thirty eight क्या बोल रहा है कि the current sensitivity of galvanometer increase by twenty percent, if its resistance also increase by twenty five percent, the voltage sensitivity will.
उसके साथ क्या होगा, तो देखो वोल्टेज सेंसिटिविटी करंट और रेजिस्टेंस में आपको रिलेशन पता होना चाहिए। ये होता है वोल्टेज सेंसिटिविटी जो होती है वो current sensitivity divided by R होती है। वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होती है, Phi over V. Current sensitivity क्या होती है, फाई ओवर I या फिर थीटा ओवर I, ठीक है ना, डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट। कुल मिला के रिलेशन दोनों के बीच में ये होता है। रिलेशन ये होता है तो करंट की वैल्यू को ट्वेंटी परसेंट से बढ़ा दिया, ट्वेंटी परसेंट से बढ़ा दिया यानी कि अब नई वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी परसेंट यानी कि पॉइंट टू टाइम्स बढ़ा दिया। तो पहले वन था तो पॉइंट टू टाइम्स बढ़ा दिया, तो अब कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू टाइम्स, और उसको twenty five time twenty five percent increase कर दिया यानी कि point two five time increase कर दिया, तो अब नया कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू फाइव। तो नया मैंने वोल्टेज सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी यहाँ पे निकाल दिया, नई करंट सेंसिटिविटी डिवाइडेड बाय नया रेजिस्टेंस, ठीक है ना, नई करंट सेंसिटिविटी डिवाइडेड बाय नया रेजिस्टेंस। अब इसको ऐसे कर लिया, देखो one twenty divided by one twenty five into V S, ये नया वाला आ गया वोल्टेज सेंसिटिविटी। अब मेरे को परसेंटेज चेंज निकालना है। परसेंटेज चेंज कैसे निकालते हैं, नया वाला माइनस पुराने वाला डिवाइडेड बाय पुराने वाला इंटू सौ। यही किया, नई वाली वोल्टेज सेंसिटिविटी माइनस पुराने वाली डिवाइडेड बाय पुराने वाली इंटू सौ। नई वाले की वैल्यू डाल दी one twenty by one twenty five, ठीक है। फिर एल सी एम लेके इसको सोल्व किया तो आंसर आया माइनस फोर परसेंट। माइनस क्या दिखा रहा है, डिक्रीज हो रही है। फोर परसेंट क्या दिखा रहा है, फोर परसेंट से डिक्रीज हो रही है, decrease by four percent, decrease by four percent, four percent से डिक्रीज हो जाएगी। ये ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपका टाइम लेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा कैलकुलेशन के अंदर, ठीक है, ढंग से करना। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि तीन infinitely long parallel straight current carrying wire है ए बी सी, इनको कुछ इस तरीके से रखा गया है। तो अगर इस तरीके से रखा गया है उस टाइम पे सी पे फोर्स लगता है एफ, तो अगर हम ए की डायरेक्शन को रिवर्स कर देंगे तो कितना फोर्स लगेगा, तो कितना फोर्स लगेगा। तो ए की डायरेक्शन को रिवर्स करके देख लेते हैं कितना फोर्स लगेगा। तो ए की डायरेक्शन को मैंने कर दिया डाउनवर्ड, बी की डायरेक्शन ऐसी पड़ी है, सी की डायरेक्शन ये लो, ठीक है। ये है आपका टू आई, ये है आई और ये है आई। तो अगर आपको सी पे फोर्स निकालना है तो सी पे आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले तो सी पे मैग्नेटिक फील्ड किस किस की वजह से होगा, बी की वजह से होगा और ए की वजह से होगा। तो ए की वजह से मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन है वो क्या आएगी, देखो ए नीचे है, सी उसके इधर है, तो डायरेक्शन आएगी ए के अंदर करंट नीचे है बाहर की तरफ, डायरेक्शन आएगी बाहर की तरफ। यहाँ पे जो बी ए है वो आएगा आउटवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। और बी की वजह से बी की वजह से देखो बी के अंदर करंट ऊपर है, सी उसके इस साइड में, तो कहाँ आएगा, अंदर की तरफ आएगा, ठीक है, अंदर की तरफ आएगा। तो बी की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड होएगा वो अंदर की तरफ आएगा। अब आपको नेट मैग्नेटिक फील्ड निकालना है तो नेट मैग्नेटिक फील्ड कितना आ जाएगा, दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है तो B A minus B B आ जाएगा, ठीक है, B A minus B B आ जाएगा। बी ए की वैल्यू कितनी है, बी ए की वैल्यू अगर अपने को निकालनी है तो बी ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, किसी स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर की वजह से आर डिस्टेंस पे मैग्नेटिक फील्ड होता है mu naught I over two pi r. यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी है, two I, mu naught two I over two pi two r, तो mu naught I over two pi r आना है, टू से टू कट जाएगा, mu naught I over two pi r. B की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कितना है, बी की वजह से मैग्नेटिक फील्ड आएगा mu naught I over two pi r. क्यों, क्योंकि डिस्टेंस देखो ध्यान से देखो, आर और टू are they रखी है ना आपको, ये आर ये आर, तो टोटल क्या हो जाएगी, टू are हो जाएगी उस केस में, ए वाले केस में, इस केस में आर ही रहेगी, mu naught I by two r. अगर आप ध्यान से देखो दोनों की वैल्यू जो है इक्वल आई है, दोनों की वैल्यू इक्वल आई है, मतलब जब माइनस होगा तो नेट मैग्नेटिक फील्ड जीरो आ जाएगा। यहाँ पे नेट मैग्नेटिक फील्ड जीरो आ गया, बी नेट की वैल्यू अगर जीरो आ जाएगी तो फोर्स, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, I L B sine theta, I L B sine theta. अब इस एक्सप्रेशन के अंदर अगर बी ही जीरो हो गया, अगर बी ही जीरो हो गया तो एफ तो जीरो आना ही है, तो फोर्स इस पे होगा बेटा जी जीरो, ठीक है ना, फोर्स इस पे होगा जीरो। कैलकुलेट करने को बोला जाए तो इस फॉर्मूले को की हेल्प से अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी क्या कह रहा है, in hydrogen atom the electron moves in an orbit of radius zero point five angstrom. ये पहली लाइन पढ़ते ही है ना, बच्चों को समझ में आता है कि ये एटॉमिक स्ट्रक्चर से क्वेश्चन आ गया है, आउट ऑफ सिलेबस। आगे पढ़ो। In hydrogen atom the electron moves in orbit of radius zero point five angstrom making ten revolution per second. एक सेकंड के अंदर भाई साहब दस चक्कर निकाल लेता है। The magnetic moment associated with orbital motion of the electron will be, देखो मैग्नेटिक मोमेंट होता है आई इंटू ए, एरिया निकालने के लिए रेडियस दे रखी है, ठीक है। रही बात आई की, करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ते हैं कि अगर इलेक्ट्रॉन जो है रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है ना, उस इलेक्ट्रॉन की वजह से करंट कितना होगा, क्यू बाई टी, टी वहां पे लेते हैं टाइम पीरियड, टी वहां पे लेते हैं टाइम पीरियड, टाइम पीरियड निकालना पड़ेगा। टाइम पीरियड क्या होता है, एक रिवोल्यूशन कंप्लीट करने में टाइम, दस रिवोल्यूशन अगर एक सेकंड में कंप्लीट कर रहा है तो एक revolution one by ten second में कर लेगा, यूनिटरी मेथड, ये आप फटाक से निकाल सकते हो। उसके बाद आई का फॉर्मूला क्यू बाई टी, यहाँ पे क्यू कितना हो जाएगा, चार्ज, ठीक है ना, इसका इलेक्ट्रॉन का one point six into ten power minus nineteen और time period one by ten, इसे सोल्व किया तो ये आया, इसको सोल्व किया तो ये आया। एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, पाई की value three point one four और आर की वैल्यू आपको दे रखी है एंगस्ट्रम। अब भाई साहब एंगस्ट्रम को मीटर में चेंज करना अपने को आना चाहिए, zero point five into ten power minus ten, ठीक है, मीटर का स्क्वायर। तो आई ए, अब मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है, I into A, magnetic moment क्या होता है, आई इंटू ए, दोनों को मल्टीप्लाई करा दो, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो ये आंसर आपके सामने आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड में दे रखा है। कैलकुलेशन में वहाँ पे टाइम लगेगा, यहाँ पे जल्दी से हो गया क्योंकि कैलकुलेशन कर रखी है पहले से, बट वहाँ पे कैलकुलेशन में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो उसी हिसाब से तैयार रहना। Question number forty one, question number forty one क्या बोल रहा है, ये अच्छा क्वेश्चन बोला जा सकता है ना, कि an air cord Solenoid with length thirty centimeter, area of cross section twenty five centimeter square and number of turns eight hundred। ये सारा डेटा मैंने लिख दिया है, ठीक है ना। Carries current two point five ampere, ठीक है। The current is suddenly switched off, current अचानक से बंद कर दिया। करंट अचानक से बंद करेंगे तो क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड अचानक से जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। और ये करने में टाइम लगा ten power minus three second, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है कि average back induce E M F निकाल दो सर्किट के अंदर। सबसे पहले तो ई एम एफ क्यों इंड्यूस होगा वो सुनिए। जब आप करंट की वैल्यू को जीरो करोगे तो मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड जो होता है सोलेनॉइड का वो करंट पे डिपेंड करता है, वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। वो जीरो हो जाएगा तो फ्लक्स में चेंज आएगा, ठीक है ना। फ्लक्स में चेंज आने की वजह से क्या ई एम एफ इंड्यूस होता है। कितना होता है, माइनस का d phi by d t, और एवरेज ई एम एफ निकालना है तो माइनस का delta phi by delta t। अगर नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा हो तो नंबर ऑफ टर्न से मल्टीप्लाई कर देते हैं एक टर्न का निकाल के। वही सारा प्रोसेस अपन यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड में चेंज कितना होगा, क्योंकि वहाँ से अपने को मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज निकालना है, तो मैग्नेटिक, उसके लिए मैग्नेटिक फील्ड चाहिए। मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होता है सोलेनॉइड के केस में म्यू नॉट एन आई, है ना, म्यू नॉट एन आई होता है, म्यू नॉट एन आई। यहाँ पे स्मॉल एन होता है। स्मॉल एन क्या होता है, number of turns per unit length, capital N by L. तो ये फॉर्मूला बन गया, ये फॉर्मूला बन गया। यहाँ पे वैल्यूज डालोगे, यहाँ पे आपको क्या करना है, वैल्यूज पुट करनी है। जैसे ही वैल्यूज पुट करोगे बी निकल जाएगा, फिर आपको फाई निकाल लेना है। फाई कितना आ जाएगा, बी इंटू ए, एक टर्न का फाई निकाल रहे हैं, ठीक है ना, एक सिंगल टर्न का, ठीक है। सिंगल टर्न का फाई निकालोगे, फ्लक्स निकालोगे, बी इंटू ए आ गया। अब आपको ई एम एफ निकालना है, तो ई एम एफ क्या हो जाएगा, माइनस का delta phi by delta t, ठीक है। ये एक टर्न का होगा। यहाँ पे टोटल टर्न कितना है, एन, तो आपको एन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो टोटल ई एम एफ कितना हो जाएगा, माइनस का N times of delta phi by delta t। तो डेल्टा फाई कितना हो जाएगा, फाइनल जीरो हो जाएगा। इनिशियल कितना था, बी इंटू ए फ्लक्स, ठीक है, डिवाइडेड बाय ये वाला टाइम, जो टाइम लगा, कितने टाइम में तो हुआ है जो सारा कुछ हुआ है ये टाइम। अब सारी वैल्यू डाल दोगे इधर तो आपके पास फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। कैलकुलेशन तो कर सकते हो आप, कैलकुलेशन में टाइम लगेगा लेकिन, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। तो कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करके जाना, चेक करके जाना, क्या हम आंसर निकाल पाते हैं फॉर्मूला पता होने के बाद, क्या हम टेन की पावर वाली कैलकुलेशन कर पाते हैं, अपने आप से सवाल करना है। नहीं तो आज ही इसकी प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए, फायदा होगा एग्जाम वाले दिन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पे चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू क्या बोल रहा है कि sinusoidal voltage of peak value two eighty three volt and frequency fifty hertz, ठीक है ना, applied to L C R circuit with R three, L की वैल्यू ये, सी की वैल्यू ये, तो रेजोनेंस वाली कंडीशन पे आपको पावर की कैलकुलेशन करनी है। देखो रेजोनेंस वाली कंडीशन दे दी तो सीधा सीधा पता लग गया कि रेजोनेंस पे जेड की वैल्यू are होती है, ये अपने को पता होता है, ठीक है ना। ये एक्सएल तो एक्स के बराबर हो जाता है, तो जेड की वैल्यू are के बराबर आती है, और उस टाइम पे जो आई नोट होगा वो कितना हो जाएगा, V naught by R. I naught जो we not by are हो जाएगा, ठीक है ना। तो आई नोट की वैल्यू आ जाएगी two eighty three by three, अब पावर का फॉर्मूला होता है we I cos phi, ठीक है ना, पावर का फॉर्मूला होता है V Y V I cos phi. यहाँ पे ये आर एम एस वैल्यू होती है। रेजोनेंस पे कोस फाई की वैल्यू कितनी हो जाती है, वन हो जाती है, कोस फाई की वैल्यू वन हो जाती है। पावर का सीधा फॉर्मूला we into आई। अब ये आर एम एस वैल्यू है, तो आर एम एस वैल्यू को कैसे लिखा जाता है, V naught by root two, ठीक है। आई की वैल्यू को कैसे लिखा जाएगा, I naught by root two, ठीक है। तो यहाँ पे V naught by root two into I naught by root two, root two into root two क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो ये बन जाएगा V naught I naught by two. अब we not की वैल्यू भी पता है, आई नॉट की वैल्यू भी पता है, डाल दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। Two eighty three into two eighty three by three, यहाँ पे टू भी आएगा, उसे सोल्व करोगे तो ये आंसर आपके पास आ जाएगा, ठीक है। Question number forty three, question number forty three क्या बोल रहा है, a circular loop of radius zero point three centimetre lies parallel to much bigger circular of radius twenty centimetre. एक छोटी सी कॉइल है, बहुत बड़ी कॉइल के पास रखी हुई है, ठीक है। The centre of small loop is on the axis of bigger loop. छोटे वाले का सेंटर है वो बड़ी वाले की एक्सिस के एक्सिस पे है, ठीक है, दोनों की एक्सिस सेम है। आगे क्या बोल रहा है, दोनों के बीच डिस्टेंस जो है वो फिफ्टीन सेंटीमीटर की है, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो फिफ्टीन सेंटीमीटर की है। If the current of two ampere flows through smaller loop, smaller loop में अगर टू एम्पियर का करंट, ठीक है ना, टू एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है, तो flux linked with bigger loop is, बड़े वाले लूप में कितना फ्लक्स होगा। तो कैसे, सिंपल है, वहां का आप एरिया निकाल सकते हो, वहां पे आप मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हो। बस मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। ये फॉर्मूला पता नहीं है तो मैग्नेटिक फील्ड नहीं निकलेगा। ये फॉर्मूला किसका है, किसी सर्कुलर कोइल की वजह से उसकी एक्सिस पे मैग्नेटिक फील्ड, यहाँ पे एक्सिस पे कितनी दूर पे चाहिए, फिफ्टीन सेंटीमीटर पे, फिफ्टीन सेंटीमीटर पे आपको मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू चाहिए, ठीक है ना। तो वहां पे अब आपको फ्लक्स निकालना है तो फ्लक्स कितना हो जाएगा, वहां पे मैग्नेटिक फील्ड इंटू वहां का एरिया, सिंपल है, निकल जाएगा। वहां का एरिया कैसे निकालोगे, रेडियस पता है पाई आर स्क्वायर से, जब ये वैल्यूज डालोगे वहां का मैग्नेटिक फील्ड और वहां का एरिया, ये सारी ऐसा कुछ बनेगा। इसको आपको सोल्व करना है, अगेन कैलकुलेशन आपको वहां पे करनी पड़ेगी, कैलकुलेशन आपको वहां पे करनी पड़ेगी, तो इसे कैलकुलेट कर लेना, आंसर निकाल लेना, ठीक है ना। बस फॉर्मूला एक अच्छा अच्छा खासा है, याद होना चाहिए, उसके बाद कैलकुलेशन हमें आनी चाहिए, इतना अपने को करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चन में कोई वो वाली बात नहीं। Question number forty four, question number forty four क्या कह रहा है कि if both the number of turn and the core length of inductor is doubled, keeping other factor constant, its self inductance will be। इसके सेल्फ इंडक्टेंस में फर्क क्या होगा, फर्क क्या पड़ेगा? तो सेल्फ इंडक्टेंस का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, सेल्फ इंडक्टेंस का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि किसी भी कोयल का सेल्फ इंडक्टेंस होता है mu naught N square A into L, ठीक है ना। अब इस एन की वैल्यू आप capital N by capital L डालोगे तो नीचे एल स्क्वायर आएगा जो इसको काट देगा और इधर एक एल बचेगा, ठीक है ना। तो टोटल नंबर ऑफ टर्न और लेंथ की फॉर्मेट में ये फॉर्मूला होता है। तो अगर आप नंबर ऑफ टर्न को डबल कर दोगे, ठीक है ना, तो नया इंडक्टेंस नया इंडक्टेंस निकालते हैं इसका, नंबर ऑफ टर्न को अगर डबल कर देंगे तो एन की वैल्यू टू एन हो जाएगी, और लेंथ को डबल कर देंगे तो एल की वैल्यू टू एल हो जाएगी। अगर आप ध्यान से देखोगे ये वाली टर्म जो है two times mu naught N square A by L के बराबर आ जाएगी, ठीक है। ये क्या था, पुराने वाला अपना इंडक्टेंस, ठीक है। तो नया इंडक्टेंस जो है वो पुराने वाले इंडक्टेंस का क्या हो चुका है, डबल हो चुका है, पुराने वाले इंडक्टेंस का डबल हो चुका है। तो ये एक आपका डेरिवेशन होता है चैप्टर नंबर सिक्स में, ठीक है। वहां से ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, सारे फॉर्मूला एक शीट पे लिख लेना, ठीक है, रोज रोज उनको रिवाइज करना, याद हो जाएंगे, तो इसमें बुराई वाली बात नहीं है रिवाइज करने में रोज रोज, ठीक है। चलो अब ए आर वाले क्वेश्चन आ गए, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव क्या बोल रहा है कि given below are two statement assertion reason के, आपको बताना है कि क्या है क्या नहीं है। असर्शन क्या बोल रहा है, to increase the range of an ammeter we must connect a suitable high resistance in series to it. Series में जोड़ते हैं, याद करो गैल्वेनोमीटर को जब हम एमीटर में चेंज करते हैं, क्यों करते हैं, क्योंकि गैल्वेनोमीटर जो है छोटी रेंज के करंट को मेजर करता है, बड़ी रेंज के करंट को मेजर करने के लिए उसके पैरेलल में क्या, उसके पैरेलल में एक शंट रेजिस्टेंस जोड़ते हैं, याद आ रहा है क्या, उसके पैरेलल में एक शंट रेजिस्टेंस जोड़ते हैं एस, ठीक है, उसके पैरेलल में एक शंट रेजिस्टेंस जोड़ते हैं एस। तो भाई साहब पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया, बोल रहा है कि सीरीज में, ना ना सीरीज में नहीं, उसके पैरेलल में जोड़ते हैं। रीजन क्या बोल रहा है कि the ammeter will increase range should have high resistance, the ammeter will increase range should have high resistance. High resistance होना चाहिए, हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए अगर रेंज आपने इंक्रीज कर दी तो। बेटा इसकी जो रेजिस्टेंस होगा वो बहुत कम होगा और इसका बहुत कम होगा, दोनों पैरेलल में, पैरेलल में तो इक्विवेलेंट जो रेजिस्टेंस होता है वो दोनों से कम आता है, दोनों से कम होता है, तो हाई कहाँ से होगा, हाई कहाँ से होगा, ये भी गलत है, तो दोनों ही गलत है, ए भी फॉल्स है आर भी फॉल्स है, ठीक है। Question number forty six, forty six क्या बोल रहा है, वही असर्शन रीजन कि an electron has high potential energy when it is at the location associated with more negative value of potential and low potential energy when it is location associated with more positive potential, ठीक है। देख लेते हैं, कहीं पे मान लो कि माइनस टू वोल्ट है, कहीं पे प्लस टू वोल्ट है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के पास पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, यू का फॉर्मूला होता है क्यू इंटू we, तो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है माइनस का ई, है ना, माइनस का one point six into ten power minus six, minus का one point six into ten power minus six into V की वैल्यू माइनस का माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ कितना आएगा माइनस का one point six into ten power minus nineteen into two, ये माइनस रह जाएगा। बिल्कुल सही बात है कि जहाँ पे नेगेटिव पोटेंशियल होगा, ठीक है ना, जहाँ पे नेगेटिव पोटेंशियल होगा वहाँ पे इलेक्ट्रॉन की पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव होगी, मतलब ज़्यादा होगी, और जहाँ पे पॉजिटिव इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होगा वहाँ पे नेगेटिव होगी। तो असर्शन करेक्ट है। रीजन क्या बोल रहा है, electron move from the region of higher potential region to region of lower potential region. ये तो आप सीधा देख सकते हो कि जब आप किसी कंडक्टर के अक्रॉस बैटरी लगाते हो, ठीक है ना, बैटरी लगाते हो तो प्लस से माइनस, प्लस इधर माइनस इधर, इलेक्ट्रॉन कहाँ भागता है, इधर भागता है इलेक्ट्रॉन, क्योंकि माइनस से तो दूर भागेगा तो प्लस की तरफ भागेगा, प्लस की तरफ भागेगा, तो नेगेटिव यानी कि लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल पे जाता है। रीजन क्या बोल रहा है, electron move from higher potential region to lower potential region. Reason इसका गलत है, एसर्शन इसका करेक्ट है। A is true, R is false, ठीक है, are is false. Third वाला करेक्ट है। Forty seven number question, assertion बोल रहा है कि the magnetic needle free to rotate in vertical plane, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, वर्टिकल प्लेन पे मैग्नेटिक नीडल रोटेट कर सकती है और अपने आप को अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में अलाइन कर लेती है, ठीक है। लेकिन पोल पे पता है क्या होता है, पोल पे ये होता है कि पोल पे देखो अर्थ के दो मैग्नेटिक फील्ड के दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और एक होता है वर्टिकल कंपोनेंट। तो पोल पे क्या होता है ना कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जीरो हो जाता है, तो मैग्नेटिक नीडल ऐसे हो जाती है, वर्टिकल हो जाती है मैग्नेटिक फील्ड, क्योंकि एक ही कंपोनेंट है वर्टिकल डायरेक्शन में, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड भी उधर आएगा, वरना हॉरिजॉन्टल आता रहता है तो नेट मैग्नेटिक फील्ड इधर आता रहता है, तो बेचारी इधर उधर मूव करती रहती है, ठीक है। फिर जैसे जैसे पोल पे जाता है पूरी ऐसी हो जाती है, पूरी ऐसी हो जाती है। तो वहां पे a magnetic needle free to rotate in vertical plane and oriented itself vertical at the pole of earth, सही बात है, ठीक है ना, वर्टिकल, ठीक है, वर्टिकल पे ऐसे हो जाएगी, ठीक है ना, पोल पे वर्टिकल हो जाएगी। रीजन क्या बोल रहा है कि at the pole of the earth the horizontal component of earth magnetic field will be zero. सही बात है भाई साहब, ये भी सही बात है कि यहाँ पे ये जीरो होगा, और वो जीरो होगा तभी तो नेट मैग्नेटिक फील्ड जो है कहाँ आएगा, वर्टिकल डायरेक्शन में आएगा, और वर्टिकल डायरेक्शन में आने की वजह से वो वर्टिकल में अपने आप को अलाइन करेगी। तो दोनों करेक्ट है। साथ ही साथ ये भी बोल सकते हैं कि जो रीजन है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है इसकी एसर्शन की, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा आपका, इसका ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं question number forty eight. Question number forty eight क्या बोल रहा है, a proton and an electron with same momentum enter in magnetic field of magnetic field in the direction at right angle to the line of force. The radius of the path followed by electron और प्रोटॉन जिनका मोमेंटम सेम है वो घुसे हैं नाइंटी डिग्री पे, नाइंटी डिग्री पे घुसते हैं तो रेडियस का फॉर्मूला होता है R is equals to M V over Q B, M V over Q B. तो ये मोमेंटम है, तो की मोमेंटम की फॉर्म में फॉर्मूला बना लेते हैं क्यू बाई क्यू बी। अब देखो प्रोटॉन प्रोटॉन क्या, मोमेंटम दोनों का सेम है, प्रोटॉन हो चाहे इलेक्ट्रॉन हो, प्रोटॉन हो चाहे इलेक्ट्रॉन हो, दोनों पे चार्ज का मैग्नीट्यूड भी सेम होता है और मैग्नेटिक फील्ड एक ही मैग्नेटिक फील्ड के अंदर घुसे हैं तो ये भी सेम होगा। मतलब हाँ जी आर सेम होने वाली है, अगर उनका मोमेंटम सेम है तो आर सेम होने वाला है, एसर्शन करेक्ट है। बोल रहा है कि electron has less mass than proton, electron has less mass than proton. ये तो सभी को पता है इलेक्ट्रॉन का मास जो है वो क्या होता है, प्रोटॉन के मास से कम होता है, बट इसका ऊपर वाले तो कोई रिलेशन नहीं है। तो ए भी ट्रू है, आर भी ट्रू है, ठीक है ना, ए और आर दोनों ट्रू है, बट ये इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसका, ठीक है ना, इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि on increasing the current sensitivity of galvanometer by increasing number of turns, current sensitivity क्या होती है, N A B by C. तो एन बढ़ाओगे तो आपकी क्या बढ़ जाएगी, करंट सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। बोल रहा है कि may not necessarily increase its voltage sensitivity, कि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने की वजह से वोल्टेज सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, हमेशा ऐसा जरूरी नहीं है। वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होती है, वोल्टेज सेंसिटिविटी होती है current sensitivity divided by R, current sensitivity divided by R, यानी कि N A E N A B by C R, N A B by C R, जहाँ पे आर होता है उस कोयल का रेजिस्टेंस। तो अगर अपन नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएंगे तो उसकी लेंथ बढ़ेगी, लेंथ बढ़ने की वजह से आर भी बढ़ जाएगा, लेंथ बढ़ने की वजह से आर भी बढ़ जाएगा, यानी कि एन भी बढ़ेगा और आर भी बढ़ेगा। अब एन और आर कितने कितने कैसे कैसे बढ़ रहे हैं इसके पास इसका अभी तक हमें कोई आइडिया नहीं है। हमेशा ऐसा एन बढ़ाने से आर जो है कम बढ़ेगा एन के कंपैरिजन में, है ना, ऐसा हम कह नहीं सकते, जरूरी नहीं है, कितना भी हो सकता है। एन बढ़ाने से आर भी, यानी कि आर पे भी डिपेंड कर रहा है, तो हमेशा बढ़ेगा ऐसा जरूरी नहीं है, हमेशा बढ़ेगा ऐसा जरूरी नहीं है, मतलब एसर्शन सही बोल रहा है। दूसरा क्या बोल रहा है, the resistance of the coil of the galvanometer increase on increasing the number of turns. ये बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना, कि बढ़ाने की वजह से जो है रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। और एक तरीके से आप कहो कहो तो ये जो रीजन है वो एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी हो रहा है, तो इसका ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा कि both A and R correct and R is the correct explanation of A, ठीक है ना, R is the correct explanation of A. Forty nine हो गया। Next question, question number fifty, section C में पहुंच चुके हैं। इसमें आपको सिक्स क्वेश्चन मिले हैं और छः में से आपको सिर्फ पांच सवालों के जवाब देने हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि a small object with charge Q and weight M G is attached to one end of a string of length L. ठीक है भाई साहब, लटका दिया। A system is placed in uniform horizontal electric field as shown in the figure. In the presence of field, the string make a constant angle theta with the vertical. The sign and the magnitude of Q, sign और magnitude of Q बताना है आपको। देखो साइन जो है Q का वो तो हो जाएगा पॉजिटिव, क्यों? क्योंकि अपने को पता है कि पॉजिटिव चार्ज पे इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लगता है और नेगेटिव चार्ज पे इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगता है। तो भाई साहब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में ही गए हैं, मतलब पॉजिटिव चार्ज है, ये तो श्योर हो चुका है। अब कितना है वो निकाल लेते हैं। तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये थीटा है, ये थीटा है, तो इस पर इधर फोर्स लग रहा होगा क्यू ई इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में, और इधर ये स्ट्रिंग से बंधा है तो टेंशन लग रहा होगा, और ये एम मास का है तो नीचे एम जी लग रहा होगा। अब ये इधर जाके रुक गया थीटा एंगल बना के, मतलब ये इक्विलिब्रियम में आ गया। इक्विलिब्रियम में आ गया मतलब अब आपको इसका एफ ए डी बना के इस क्वेश्चन को सोल्व करना आना चाहिए। अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी क्या होगा, थीटा। अब टी के दो कंपोनेंट टूट जाएंगे, इधर कौन सा कंपोनेंट आएगा, टी साइन थीटा, ऊपर आएगा टी कोस थीटा, ऊपर आएगा T cos theta. जिस साइड थीटा होता है उस साइड कोस वाला कंपोनेंट आता है, ठीक है ना, ऊपर आ जाएगा टी कोस थीटा। अब इक्विलिब्रियम में है मतलब upward force should be equal to downward force, और राइट वाले फोर्स आपके लेफ्ट वाले फोर्स के बराबर होना चाहिए, यानी कि जो ये टी साइन थीटा है ये क्यू ई के बराबर होना चाहिए एंड टी कोस थीटा आपका एम जी के बराबर होना चाहिए। अब ये थीटा निकालना है, ठीक है ना, आ, किसका मैग्नीट्यूड निकालना है, चार्ज का मैग्नीट्यूड निकालना है, तो दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर दो। दोनों इक्वेशन को डिवाइड करोगे तो इधर से मिलेगा sine theta by cos theta, T से टी कट जाएगा और इधर बचेगा आपका Q E by M G, Q E by M G. ये बना टेन थीटा, ये बना टेन थीटा, एम जी इसके पास जाएगा तो बन जाएगा M G tan theta is equals to Q E. मेरे को क्यू चाहिए तो क्यू ई को इसके नीचे भेज दो, M G tan theta by E, ये इसकी वैल्यू आ गई। इसे बोलेंगे अच्छा क्वेश्चन दिया है आपको, है ना, अच्छा क्वेश्चन दिया है। क्यू की वैल्यू पॉजिटिव चार्ज है, साथ ही साथ उसका मैग्नीट्यूड है M G by E tan theta. Option number second देखो आपका मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका मैच कर रहा है। Next question, question number fifty one क्या बोल रहा है कि free electron and free proton are placed between two oppositely charged plate, both are closer to positive plate than the negative plate. Which of the following statement is true? एक प्रोटॉन है और एक इलेक्ट्रॉन है, तो प्रोटॉन है तो प्रोटॉन पे चार्ज कैसा होगा, पॉजिटिव, और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कैसा होगा, नेगेटिव होगा। और ये पॉजिटिव वाले के पास में, पॉजिटिव वाले के ये पास में, तो पूछ रहा है कि force on the proton is greater than the force of electron. देखो बेटा जी वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है सेम ही होगा, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ होगा, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ ही होगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो वहाँ पे सेम होगा और इनका चार्ज का मैग्नीट्यूड भी सेम होता है, तो फोर्स तो सेम ही लगना है। Potential energy of the proton is greater than of electron, तो पोटेंशियल एनर्जी है किसकी, प्रोटॉन की, वो ज़्यादा है इलेक्ट्रॉन से। इसको देख लेते हैं, यहाँ पे देखो दोनों सेम ही जगह है तो इनका पोटेंशियल तो सेम होने वाला है, बट प्रोटॉन की पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, Q into V formula होता है one point six into ten power minus nineteen into V, ये वहाँ का पोटेंशियल, इलेक्ट्रॉन की पोटेंशियल एनर्जी माइनस का one point six into ten power minus nineteen into V। अब ये वैल्यू पॉजिटिव है, ये वैल्यू नेगेटिव, ऑब्वियस सी बात है कि प्रोटॉन वाली वैल्यू ज़्यादा है, यानी कि प्रोटॉन की पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा है, प्रोटॉन की पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा है, ठीक है। तो सेकंड वाला सही है, फर्स्ट वाला तो गलत है। थर्ड वाला क्या बोल रहा है, the potential energy of proton and electron are same. Same कैसे भाई साहब, एक की पॉजिटिव है कि नेगेटिव? मैग्नीट्यूड की बात करें तो ज़रूर सेम है, बट ऐसे सेम नहीं है, ठीक है। तो थर्ड वाला भी गलत हो गया। तो पूछा कि कौन सा ट्रू है, तो सिर्फ और सिर्फ सेकंड वाला ऑप्शन ट्रू है, सिर्फ और सिर्फ सेकंड वाला ऑप्शन ट्रू है। आगे बढ़े क्वेश्चन, अब आपके केस स्टडी वाले क्वेश्चन शुरू हो गए, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अब आपके केस स्टडी वाले क्वेश्चन हैं। केस स्टडी आपको बड़ी सिंपल सी केस स्टडी दे रखी है, ये बच्चे चैप्टर नंबर सेवन में पहले ही पढ़ लेते हैं। ट्रांसफार्मर का आपको डायग्राम दिया गया है, पहले वोल्टेज को अप किया जाता है स्टेप अप और ट्रांसफार्मर से, फिर स्टेप डाउन किया जाता है। स्टेप अप क्यों किया जाता है सभी को पता है, स्टेप अप करने की वजह से जो करंट है जो उसके अंदर दौड़ रहा है वो कम हो जाएगा। करंट दौड़ने की जो करंट दौड़ रहा है वो कम होने की वजह से जो आपका हीट लॉस होता है या फिर पावर लॉस होता है आई स्क्वायर are, वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये सारी बातें होती है। फिर फिर से आपको उतना हाई वोल्टेज नहीं चाहिए होता है तो घर के आगे एक और ट्रांसफार्मर लगा रहता है जो वोल्टेज को डाउन करता है, जिसे अपन बोलते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर वही यहाँ पे लिखा हुआ है। साथ ही साथ दो तीन चीजें और होती है। क्या होती है कि अगर प्राइमरी कोयल के अंदर, ठीक है ना, अगर प्राइमरी कोयल के अंदर क्या है, step up step down, primary coil के अंदर अगर नंबर ऑफ टर्न्स एन पी है, सेकेंडरी कोयल के अंदर नंबर ऑफ टर्न्स अगर एन एस है, प्राइमरी कोयल का वोल्टेज अगर ई पी है, सेकेंडरी कोयल का वोल्टेज अगर ई एस है, तो E P by E S किसके बराबर होता है, E P by E S N P by N S के बराबर होता है। साथ ही साथ अगर आपको करंट पता हो तो ये I S by I P के बराबर होता है। ये सारी चीज़ें बच्चों को याद करा दी जाती है, है ना, बच्चों को याद करा दी जाती है। आ जाते हैं इस पे क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, बाकी आप केस स्टडी पढ़ लीजिएगा जो उन्होंने दिया। बोला है कि which of the following statement is true, energy is created when transformer step up the voltage. Energy बनता है, ये कौन सी बात है भाई, नहीं। The transformer is design to convert an A C voltage to D C, ये क्या है कि रेक्टिफायर किस लिए होगा। Step up transformer increase the power of transmission, increase the power of transmission. Step down transformer decrease the A C voltage, ये सही है फोर्थ ऑप्शन, ठीक है ना। एसी वोल्टेज को क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। If secondary coil has greater number of turns than primary coil, अगर सेकेंडरी कॉइल के अंदर टर्न ज़्यादा है यानी कि एन एस ज़्यादा है एन पी से, तो E P by E S क्या होता है, N P by N S.
N S की वैल्यू ज़्यादा है एन पी से, तो ई एस की वैल्यू ज़्यादा होगी ई पी से, ई एस की वैल्यू ज़्यादा होगी ई पी से। The voltage is stepped up, यानी कि वी एस ज़्यादा है वी पी से, and the arrangement is called step up transformer. सही बात है, पहला ही सही है, ठीक है ना, ज़्यादा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पहला ही सही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, question number fifty four, we need to step up the voltage of power transmission. So हमें वोल्टेज अप क्यों करनी पड़ती है, आपको बताया था मैंने अभी। वोल्टेज अप करने से करंट क्या हो जाता है, करंट कम हो जाता है। करंट कम होने की वजह से जो ये आपका आई स्क्वायर are loss होता है, I square R T heat loss होता है वहाँ पे वायर गर्म होने की वजह से, अगर आई कम होगा तो वो कम हो जाएगा, ये रीजन होता है, आई कम होगा तो वो रीजन हो जाएगा। Question number fifty five, power transmission line feed input power at two twenty volt. E P दे दिया आपको, sorry two thousand three hundred, two thousand three hundred, two twenty जवान पे चढ़ा देता है। Step down transformer with primary winding having this number of turns, N P दे दिया और आपको four thousand turns. The number of turns in the secondary coil in order to get output power at two thirty, मतलब आपको आउटपुट पावर यानी कि सेकेंडरी कॉइल के अंदर टू थर्टी वोल्ट चाहिए। तो पूछ रहा है कि एन एस कितना होगा, एन एस कितना होगा। अभी फॉर्मूला बताया था आपको, E P by E S is equals to N P by N S, ठीक है। तो two three double zero divided by two three zero is equals to four thousand divided by N S. ये गया इससे टेन, ये इसका एक जीरो से एक जीरो खत्म, एन एस की वैल्यू आएगी आपकी फोर हंड्रेड, एन एस की वैल्यू आएगी आपकी फोर हंड्रेड। भाई सब तीनों ही क्वेश्चन बहुत, तीनों क्या चारों क्वेश्चन बहुत ईजी हैं, चारों क्वेश्चन ही बहुत ईजी हैं, ठीक है ना। तो इनको छोड़ के आप केस स्टडी वाले क्वेश्चन आराम से कर सकते हो, ठीक है ना। तो इसी के साथ हमारा सैम्पल पेपर का डिस्कशन खत्म होता है। हम लोगों ने पूरा सैम्पल पेपर डिस्कस कर लिया, हालांकि पूरे क्वेश्चन आपको नहीं करना है, फिर भी हमने पूरा सैम्पल पेपर डिस्कस कर लिया। यहाँ से बात ये पता लगती है कि कुछ क्वेश्चन होंगे जो डायरेक्टली देखते ही हो जाएंगे, बट कुछ क्वेश्चन में काफ़ी अच्छी कैलकुलेशन भी होगी, काफ़ी अच्छी कैलकुलेशन भी होगी। तो आपको क्या करना है, जहाँ पे कैलकुलेशन आए एक बार उसको छोड़ के आगे चले जाना, एक बार उसको छोड़ के आगे चले जाना। पता चल रहा है कि आप कैलकुलेशन में ही फंसे रह गए, आगे इजी क्वेश्चन थे वो आपसे छूट गए। जैसे कि देखो लास्ट में इजी क्वेश्चन दिए हुए, लास्ट में इजी क्वेश्चन दिए हुए, समझ में आ रही है बात। तो कैलकुलेशन हो, एक बार उससे वहां पे जगह छोड़ के स्किप कर देना, आगे चलना, इजी इजी क्वेश्चन करना, फिर वापस जाके कैलकुलेशन कर लेना बड़े आराम से, और कैलकुलेशन की भी प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। इसी के साथ वीडियो को खत्म करते हैं, मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए और मचाते रहिए। Thank you very much.